मूवी स्टार्ट होती है आज से चार हज़ार साल पुराने वक्त में। चीन की एक महल में एक आदमी अपने सिपाहियों के साथ हमला करता है। उसे इस महल से jade blade चाहिए, जो एक बहुत ही पावरफुल वेपन है। उसकी जादुई ताकतें इस आदमी को बहुत ताकतवर बनाती थी, लेकिन यहाँ jade blade की हिफाजत करने के लिए एक पूरी टीम थी, जिस टीम के पास golden mask है। ये जादुई golden mask उन्हें जानवरों में बदलकर ताकतवर बना देते हैं, जिसकी मदद से ये लोग अपने दुश्मनों से लड़ पाते हैं और jade blade की हिफाजत कर पाते हैं। इस वक्त भी अपने golden mask की ताकतों का इस्तेमाल करते हुए ये अपने आप को मुख्तलिफ जानवरों में बदलते हुए इस आदमी के लोगों से लड़ते हैं और अच्छी ताकत का इस्तेमाल करते हुए इन्हें हरा कर jade blade से दूर रखने में कामयाब भी हो जाते हैं। Kun Ye नाम का ये आदमी जो अपने आप को हारता महसूस कर रहा था, उसके सारे सिपाही यहाँ से भाग चुके थे और उसने यहाँ पे अपने एक जादुई जानवर को छोड़ दिया था, क्योंकि उसे लगता था कि golden mask पहनी हुई ये टीम उसके इस जादुई जानवर का मुकाबला नहीं कर पाएगी। ये जानवर बहुत बड़ा होते हुए इस टीम के लीडर के ऊपर हमला करके उसे जख्मी भी कर देता है। अपनी टीम के लीडर को जख्मी देखकर ये पूरी टीम इस बड़े से जानवर के ऊपर टूट पड़ती है। अपनी ताकतों का इस्तेमाल करते हुए उन्होंने इस जानवर को कमजोर भी कर दिया था। Kun Ye जो दूर से खड़ा हुआ ये सारी जंग देख रहा था, उसे लगा कि इस वक्त वो ना तो जीत पाएगा और ना ही jade blade को हासिल कर पाएगा। फिलहाल वो यहाँ से जाने का फैसला करता है। उसके जाने के बाद ये पूरी टीम देखती है कि उनके लीडर अब बहुत ज़्यादा ज़ख्मी है। वो इसी टीम के मेंबर अपनी बेटी से कहते हैं कि मैं जानता हूँ मैं मरने वाला हूँ, jade blade की हिफाजत अब तुम्हारी जिम्मेदारी है और मेरे golden mask के लिए मेरी जगह जेड वॉरियर भी अब तुम्हें ही ढूंढना होगा ताकि आप सब मिलकर इस किंगडम की हिफाजत कर सकें। ये सब कहने के बाद उनकी मौत हो जाती है। ली जो उनकी बेटी थी वो फूट फूट के रोने लगी। सभी बहुत ज़्यादा दुखी थे और यहाँ ली उन्हें देखते हुए वादा करती है कि वो उनके golden mask के लिए एक काबिल जेड वॉरियर ढूंढ के रहेगी। सीन कट होकर हमें प्रेजेंट का सीन दिखाया जाता है, जहां हम Charlie नाम के एक लड़के को देखते हैं। Charlie के मॉम डैड नहीं थे, वो अकेले ही जिंदगी गुजारता था और अपनी ज़रूरतें पूरी करने के लिए वो छोटी मोटी चोरियां करता था। दूसरी तरफ ली जो कि इस टाइम अपने किंगडम के बादशाह के पास है, उसे बादशाह कहते हैं कि तुम्हारे ऊपर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, तुम्हें एक अच्छा वॉरियर ढूंढ के लाना है और ये काम तुम फ्यूचर में जाकर कर सकती हो। वो उसे फ्यूचर का पोर्टल खोलने के लिए एक जादुई चाबी भी देते हैं। इस पोर्टल को खोलते ही ये पहुंच जाते हैं उसी टाइम में उसी शहर जहां हम Charlie को देख रहे हैं। इस टाइम Charlie जो कि एक गोल्ड शॉप के पास था, उसे एक आदमी पकड़ लेता है। ये आदमी उसके अंकल का सेक्रेटरी है। के अंकल जिन्होंने Charlie को बचपन में पाला, वो चाहते हैं कि अब Charlie उनका एहसान उतारने के लिए उनके लिए चोरियां करे। ये कहते ही वो उसे गाड़ी से नीचे फेंक देते हैं और यहाँ आदत से मजबूर Charlie ने उसके जूते भी उतार लिए जो कि बहुत कीमती थे। उसके अंकल सेक्रेटरी को उसके पीछे भगा देते हैं। Charlie उसे बचने के लिए ऐसा भागता है कि उसके हाथ ही नहीं लगता। चलते चलते ही उसने दो चार लोगों की और भी चोरियां कर ली और सारे उसके पीछे पड़ गए। ली जो यही खड़ी हुई जेड वॉरियर ढूंढ रही थी, वो देखती है कि Charlie को देखकर उसका golden mask चमकने लगा है, यानी इस golden mask ने Charlie को अपना वॉरियर चुना है। ली भी हैरान थी कि इस मास्क ने एक चोर को कैसे अपना वॉरियर चुन लिया, लेकिन खैर अब मास्क ने चुन ही लिया था सो ली यहाँ Charlie की मदद करने का फैसला करती है, जिसके पीछे लोगों के साथ साथ पुलिस भी लग चुकी थी। अब वो Charlie के सामने जाकर वहाँ अपनी टाइमलाइन का पोर्टल खोलकर Charlie को उसके अंदर ले जाते हैं और यहाँ खड़े हुए सब लोग हैरानी से ये चीज़ देखते रह जाते हैं। Charlie को तो समझ ही नहीं आई कि उसके साथ हुआ क्या। वो उसे लेकर अपने बादशाह के पास जाती है। ली यहाँ पर बादशाह से इंट्रोड्यूस करवाते हुए Charlie को बताती है कि बादशाह किसी भी टाइम सारी टाइमलाइंस को कंट्रोल कर सकते हैं और उन्हीं की पावर्स का यूज करते हुए मैं तुम्हें फ्यूचर से यहाँ लेकर आई हूँ। ली को Charlie बिल्कुल पसंद नहीं आया था। उसे अभी भी लग रहा था कि मास्क ने उसे गलत चुना है, लेकिन किंग को Charlie पे यकीन था। उनका मानना था कि अगर मास्क ने इसे खुद चुना है तो ज़रूर Charlie में कोई बात होगी। यहाँ बादशाह Charlie को बताते हैं कि उसे मास्क ने वॉरियर चुना है, वो भी jade blade की हिफाजत करने के लिए। Charlie उससे पूछता है कि इसके बदले मुझे कितने पैसे मिलेंगे। जब बादशाह उसे बताते हैं कि ये काम उसे सिर्फ एक ड्यूटी की तरह करना पड़ेगा और इसके बदले उसे कुछ नहीं मिलेगा, तो वो बहुत ही उदास हो गया और उसने यहाँ से जाने का दिल ही दिल में फैसला भी कर लिया। अब यहाँ बादशाह उसे टीम के बाकी लोगों से भी मिलवाते हैं। सबसे पहले था जो, जो कि अपनी मास्क की पावर्स की मदद से अपने आप को बारह ज़ोडिक एनिमल्स में बदल सकता था। एक दूसरा टीम मेंबर जिसे अपने मास्क की मदद से अपने हाथ से आग के गोले निकाल सकता था। तीसरा मेंबर जिसके पास बहुत ज्यादा ताकत थी किसी से भी लड़ने की। फोर्थ पे थी ली खुद, जो कि अब अपने डैड के मरने के बाद इस टीम की लीडर बन गई थी। उसके पास निशाना लगाने की सुपर पावर्स थी, उसका निशाना कभी नहीं चूकता था। और अब पांचवें नंबर पे Charlie खुद आ रहा था। किंग इन सारे टीम मेंबर्स को बताते हैं कि आप लोगों को किसी भी तरह Kun Ye नाम के हमारे उस दुश्मन को ख़त्म करना होगा। अगर वो ख़त्म ना हुआ तो वो jade blade को हासिल कर लेगा, जिसके बाद वो बहुत ही ज़्यादा ताकतवर बन जाएगा। Charlie को उनकी बातों में कोई इंटरेस्ट नहीं था, वो तो यहाँ से जाने लगा था, लेकिन अफसोस कि वो एक स्पेशल पोर्टल के बगैर अपने टाइमलाइन में वापस नहीं जा सकता, जो पोर्टल या तो सिर्फ किंग खोल सकते हैं या फिर किंग की दी हुई चाबी की मदद से ली। अब उसे समझ आ गई थी कि सीधे तरीके से तो वो इस टाइमलाइन से वापस जा नहीं सकता, इसलिए वो बादशाह और ली के पास जाकर उनकी टीम में शामिल होने का नाटक करना शुरू कर देता है। लेकिन यहाँ ली उसके ऊपर एतबार करने वाली नहीं थी। बातों ही बातों में हमने देखा कि Charlie ने यह नाटक सिर्फ ली से पोर्टल खोलने वाली चाबी चुराने के लिए किया था और वो अपने मकसद में कामयाब भी हो चुका था। यहाँ पे डिनर का टाइम हो जाता है। ये सब एक साथ बैठ के डिनर करते हैं और सोने से पहले अपने अपने golden mask ली को दे देते हैं, जो उसे एक महफूज खाने में रख देती है। रात में बातें करते हुए ये लोग Charlie को बताते हैं कि काफ़ी सालों पहले हमारे बादशाह ने हमारे किंगडम के अंदर पैसा और सुकून लाने के लिए एक पोर्टल खोला, एक जादुई पोर्टल जिसकी मदद से वो अपनी किंगडम की प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते थे। लेकिन बुरी किस्मत किंगडम की कि उसी जादुई पोर्टल में से Kun Ye नाम का एक बुरा इंसान उसके इस किंगडम में आ गया सिर्फ jade blade हासिल करने के लिए, और तब से अब तक हम उसी आदमी से jade blade की हिफाजत करते आ रही हैं। खैर अगले ही दिन से Charlie की ट्रेनिंग ली के अंडर शुरू कर दी जाती है और ट्रेनिंग करते हुए अचानक ही उसे कुछ अजीब आवाज़ सुनाई देती है। उसे पता चला कि Kun Ye दोबारा उनके महल के ऊपर हमला करने के लिए पहुंच गया है। उसके साथ एक बहुत ही ताकतवर और गुस्से वाली बैल भी थी। उसे देखकर टीम के सभी मेंबर्स एक्टिव होकर उनसे लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं, लेकिन Charlie को तो अभी अपना golden mask यूज करना ही नहीं आता, इसीलिए Charlie को छोड़कर बाकी सभी टीम मेंबर्स इस बैल से लड़ने के लिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसे हराने में कामयाब नहीं रहते और ये बैल महल की दीवार तोड़कर महल के अंदर आने में कामयाब हो जाता है। ये देखकर चारों तरफ अफरा तफरी फैल जाती है और इस वक्त सारी सिचुएशन संभालने के लिए Charlie एक लाल कपड़ा लेकर इस बैल के सामने आ जाता है। वो इस लाल कपड़े की मदद से बैल का मुंह पीछे की तरफ मोड़ते हुए ये कपड़ा उसी की आंखों के ऊपर ढक देता है। बैल गुस्से में आगे बढ़ने लगा था और वो ये नहीं जानता था कि आगे बढ़ने पर वो अपने ही मालिक यानी Kun Ye को मार डालेगा। इससे पहले कि Kun Ye को वो कोई भी नुकसान पहुंचाता, Kun Ye अपने जादू की मदद से इस बैल को एक छोटी सी मूर्ति में बदल देता है। और यहाँ Charlie पहली मर्तबा मास्क पहनकर मास्क की पावर्स का यूज करते हुए Kun Ye के हाथ से वो मूर्ति लेने में कामयाब हो जाता है। और ये देखकर गांव के सभी लोग इस पूरी टीम की बहुत तारीफें करते हैं और ये चीज़ Charlie को बहुत ज़्यादा खुश कर देती है, क्योंकि आज से पहले कभी भी Charlie को उसके काम के लिए इतनी शाबाशी नहीं मिली थी और ना ही किसी ने उसे इतनी इज्जत दी थी। यहाँ उसकी टीम मेंबर की मॉम उसे बिल्कुल अपने बेटे की तरह पाल रही थी, जिनके साथ रहकर Charlie को माँ के प्यार का भी पता चल रहा था। इसीलिए Charlie इमोशनली इस जगह से जुड़ने लग जाता है। यहाँ डिनर टाइम पे बातें करते हुए Charlie को पता चलता है जू, जो कि उनकी टीम का एक बहुत ही ताकतवर मेंबर है, वो अपनी पावर्स की मदद से अपने आप को बारह में से सिर्फ ग्यारह ज़ोडिक जानवरों में बदल सकता है। उसने अभी तक अपनी पावर्स का इस्तेमाल करते हुए अपने आप को एक ड्रैगन में बदलना नहीं सीखा, क्योंकि उसे ऊंचाई से और उड़ने से डर लगता है। खैर, अब दिखाया जाता है कि Kun Ye दोबारा अगले दिन उनके महल पे हमला कर चुका था। इस मर्तबा उसने मट्टी के बहुत बड़े मॉन्स्टर्स से महल पे हमला करवाया था और जब ये पूरी टीम मट्टी के बने इन मॉन्स्टर्स से लड़ने में बिजी थी, मौके का फायदा उठाते हुए Kun Ye अपने दूसरे साथियों को लेकर दूसरे रास्ते से महल के अंदर घुसने की प्लानिंग में लगा हुआ था। यानी इस मर्तबा वो एक अच्छे प्लान के साथ आया था jade blade को चोरी करने के लिए। इस महल में घुसने के बाद वो यहाँ पे अपना एक ऐसा मॉन्स्टर छोड़ता है जो यहाँ मौजूद सभी चीज़ों को अपने अंदर निगलने लगा था। देखते ही देखते अफरा तफरी बहुत फैल चुकी थी और ये बात जैसे ही ली और उसकी टीम को पता चलती है तो वो मॉन्स्टर को रोकने के लिए जाते हैं। इन सब लोगों को दूसरी तरफ बिजी देखकर Kun Ye jade blade हासिल करने के लिए अंदर की तरफ बढ़ रहा था। ये खबर ली और उसके साथियों को भी मिल चुकी थी। वो जल्दी से Kun Ye को पकड़ने के लिए उसके पीछे जाते हैं, लेकिन इस मर्तबा Kun Ye एक और चाल चल जाता है। वो jade blade उठाने के बजाय उनकी जिंदगी के पोर्टल्स खोलने वाली मशीन को उठाकर अपने उड़ने वाले टाइगर पर बैठकर यहाँ से भाग जाता है। वो जानता था कि ज़रूर ली और उसके साथ ही इस मशीन को लेने के लिए उसके पीछे पहाड़ों पे आएंगे, जहाँ उसका प्लान था कि वो इन सबको मारकर हरा देगा और उसके बाद उसका रास्ता साफ। जहाँ किंग उसे बताते हैं कि ज़रूर वो उस पोर्टल खोलने वाली मशीन को अपने ठिकाने पे ले गया होगा और उसके ठिकाने पर जाने के लिए उन्हें ख़तरनाक जंगल और ख़तरनाक पहाड़ों को पार करना पड़ेगा, जहाँ से गुजरने पर वहाँ के खूनखार जानवर हर चीज़ को चीर फाड़ कर खा जाते हैं और वहाँ पर किसी वजह से ये लोग अपनी मास्क की ताकतों का भी इस्तेमाल नहीं कर सकते थे। ये लोग फाइनली अब अपने मिशन के लिए निकलते हैं, यानी Kun Ye को मारकर उससे अपनी पोर्टल खोलने वाली मशीन को वापस हासिल करने के लिए। रास्ता बहुत ही खतरनाक था। रास्ते में ये लोग क्योंकि अपनी मास्क की ताकतों का तो इस्तेमाल कर नहीं सकते थे, इसीलिए ली इन सब के मास्क लेकर अपने बॉक्स में रख देते हैं। चलते चलते ये लोग एक ऐसे गांव में पहुंचते हैं जहां के लोग बहुत गरीब थे। वो देखते हैं कि उनके पास जो थोड़ा बहुत अनाज था वो भी Kun Ye के लोग इनसे छीन रहे थे। ये लोग उनकी मदद तो करना चाहते थे, लेकिन जैसा हम पहले जानते हैं कि ये मास्क का इस्तेमाल नहीं कर सकते थे, इसीलिए ये लोग यहाँ अपनी असली ताकतों का इस्तेमाल करते हुए इन गांव वालों की मदद करने का सोचते हैं। Charlie को क्योंकि फाइटिंग नहीं आती थी, इसीलिए Charlie को वो golden mask वाले बॉक्स का गार्ड बनाकर खुद Kun Ye के गुंडों से लड़ने के लिए चले जाते हैं। अपनी ताकत और बहादुरी से ये लोग Kun Ye के गुंडों को अच्छा सबक सिखा रहे थे, लेकिन फिर एक टाइम ऐसा भी आता है कि Kun Ye के गुंडे इनके ऊपर हावी होने लगते हैं और सिचुएशन को बुरा होते देखकर Charlie को यहाँ अपने golden mask का इस्तेमाल करना पड़ता है। वो अपने इस golden mask के पावर से Kun Ye के लोगों को बड़ी आसानी से हरा देता है और ये देखकर गांव वाले बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं। और यहाँ आकर ली उसे शाबाशी देने की बजाय उसे डांटती है golden mask को यूज़ करने पे। उनकी इन्हीं बातों के दौरान वो देखते हैं कि अजीब से क्रिएचर्स उनके ऊपर हमला करने के लिए आगे बढ़ रही थी। इस क्रिएचर के बारे में किंग उन्हें पहले ही बता चुके थे, जिससे बचकर ये लोग यहाँ से भागने की कोशिश करते हैं। तेज तेज अपनी गाड़ी को चलाते हुए ये इनसे बच तो जाती है, लेकिन एक बुरा काम ये हुआ कि गाड़ी का टायर टूटने की वजह से golden mask का वो डब्बा उन बुरी क्रिएचर्स के हाथ लग गया और अब इन सब के पास इनके जादुई मास्क नहीं है सिवाय Charlie के। इन्हें मालूम होता है कि Kun Ye उनके क्रिएचर्स से वो मास्क का डब्बा ले जा चुका है। अब तो इन्हें ये भी Kun Ye से हासिल करना था। ये लोग उस जादुई पहाड़ के ऊपर बहुत ही मुश्किल से बादलों की वो नदी पार करते हैं, जिसके ऊपर मिनट मिनट बाद इन्होंने बहुत से खतरे देखे थे, बिजली के तूफान और पता नहीं क्या क्या। इसे पार करते ही यहाँ पर उन्हें उनकी टीम मेंबर की मोहम मिल जाती है, जिसे भी Kun Ye किडनैप करके लाया था। इन्हें बचाने के लिए ये सब लोग यहाँ रुक जाते हैं, लेकिन असल में ये Kun Ye का ही ट्रैप था। इन्हें बचाने के चक्कर में ये खुद Kun Ye के हाथों पकड़े गए थे। यहाँ पर Kun Ye इन सब का हौसला तोड़ना चाहता था, इसीलिए वो एक दूसरे की कमजोरियां इन लोगों को बताना शुरू कर देता है और ये भी बताता है कि Charlie भी यहाँ उनका साथ नहीं देना चाहता, वो तो बस यहाँ से भागने के मौके ढूंढ रहा था और इसीलिए उसने पोर्टल खोलने वाली चाबी भी ली से चुरा ली थी। और ये सुनकर टीम के सभी मेंबर्स का Charlie के ऊपर से एतमाद खत्म हो जाता है। Charlie सबको समझाने की कोशिश करता है कि मैं बदल गया हूँ, मैं सच में सबको बचाना चाहता हूँ, सबकी मदद करना चाहता हूँ, लेकिन अब कोई भी उसकी बात नहीं सुन रहा था और गुस्से में अब वो ली की चुराई हुई चाबी से पोर्टल खोलकर अपनी दुनिया में दुखी होकर वापस आ जाता है। इससे पहले कि पोर्टल बंद हो जाता, यहाँ पर Charlie का उस दुनिया का दोस्त भी उसके साथ आ चुका था। ली के हाथ में उसका golden mask अभी भी था, लेकिन इस दुनिया में इस golden mask की कोई अहमियत नहीं थी। वो उसे सोफे पे फेंक देता है। वो दुखी होकर लेटा हुआ था कि इतने में ही उसके अंकल उसके पास आ जाते हैं, जिन्होंने उसे चोरियां करने का काम दिया था। उन्हें लगा कि ये golden mask असल में सोने का है, इसीलिए वो इस मास्क को उठा लेते हैं। लेकिन इतने में ही यहाँ Charlie का वो ब्लू मॉन्स्टर नुमा दोस्त सामने आ जाता है इनके, जिन्हें देखकर ये दोनों डर जाते हैं। वो एक ही पंच मारकर Charlie के अंकल के उस सेक्रेटरी को यहाँ से भगा देता है। उनका मास्क भी बच जाता है। उसे देखते ही यहाँ Charlie उसके गले लग जाता है। वो Charlie को समझाता है कि तुम्हें ऐसे दिल हार कर यहाँ नहीं आना चाहिए था, वहाँ सबको तुम्हारी ज़रूरत है। उसकी ये बातें सुनकर Charlie भी उस टाइमलाइन में वापस जाने के लिए तैयार हो जाता है। यहाँ पास्ट में ली के साथ सभी साथियों को Kun Ye आग में डालकर मारने वाला था, लेकिन सही वक्त पर यहाँ Charlie उनकी मदद के लिए आ जाता है। वो यहाँ अपनी चोरों वाली ट्रिक्स का इस्तेमाल करते हुए जल्द ही उनके पिंजरे का ताला खोल देता है और सभी लोगों से अपनी किए की माफ़ी मांगता है। Charlie की वजह से ये सब लोग अब आज़ाद हो गए थे। ये देखते ही यहाँ पर Kun Ye के सभी सोल्जर्स उनके ऊपर हमला करते हैं, लेकिन तब यहाँ पर Charlie अपने golden mask का इस्तेमाल करते हुए अपने सामने आने वाले Kun Ye के आदमियों को हराते हुए उस जगह पर पहुंच जाता है जहां Kun Ye ने उनके बाकी golden mask रखे हुए थे। वो सब लोगों को उनके golden mask देता है ताकि सभी यहाँ इस बुरी सिचुएशन में लड़ सके। मास्क मिलते ही ये लोग मिनटों में यहाँ मौजूद सभी लोगों को हरा देते हैं, लेकिन एंड पे पता चला उन्हें कि ये तो Kun Ye की एक चाल थी। उन्हें यहाँ फंसा कर वो खुद महल में jade blade चुराने के लिए जा चुके। इन्हें अगर Kun Ye को jade blade लेने से रोकना था तो जल्द से जल्द इन्हें महल पहुंचना था। यहाँ Charlie जियो से कहता है, तुम हिम्मत करो, मैं जानता हूँ तुम कुछ भी कर सकते हो, तुम्हें ऊंचाई से डर नहीं लगता। उसकी ये बातें सुनकर जियो को हौसला मिलता है और वो अब अपनी पावर्स का यूज करते हुए अपने आप को बारहवें ज़ोडिक जानवर में भी बदल लेता है, यानी एक उड़ने वाला ड्रैगन अपने आप को बना लेता है, जिस पे बैठकर ये लोग वक्त से पहले ही महल में पहुंच जाते हैं। यहाँ दिखाया जा रहा था कि पूरे किंगडम में Kun Ye के भेजे हुए बड़े बड़े ड्रैगन्स और मॉन्स्टर्स ने तबाही मचाई हुई थी, लेकिन सही टाइम पर यहाँ ली और उसकी टीम पहुंच जाती है। ये लोग अपने golden mask की ताकत से Kun Ye के मिट्टी के बनाए हुए मॉन्स्टर से लड़ते हैं और बड़े बड़े ड्रैगन्स को भी अपनी ताकत से हरा देते हैं। लेकिन अब तक Kun Ye ने उनके किंग को भी बंदी बना लिया था। जितने में ये पूरी टीम बाकी सभी मॉन्स्टर्स को हरा कर उस तक पहुंची, वो jade blade पाने में भी कामयाब हो गया था, जो मिलते ही वो बहुत ही ज़्यादा ताकतवर भी हो चुका था, जिसकी वजह से इन लोगों की पावर्स उसके सामने कुछ भी नहीं रही। जब ये लोग उनके सामने टिक नहीं पाते तो Kun Ye यहाँ उनसे उनके golden mask भी मांग लेता है। और जब वो सब लोगों के साथ ज़बरदस्ती कर रहा था, इस वक्त पर Charlie उसका ध्यान भटकाते हुए उसे एक जोरदार पंच करता है, जिसकी वजह से वो दूर जाकर गिरता है और उसके हाथ से jade blade भी नीचे गिर जाता है। jade blade के उसके हाथ से छूटते ही Kun Ye की सारी ताकतें जा चुकी थी और jade blade अब उठा लिया था Charlie ने, जिसके बाद Charlie इसी jade blade का इस्तेमाल करते हुए यहाँ मौजूद उस जादुई पोर्टल से Kun Ye को वापस वहीं भेज देता है जहाँ से वो आया था। फाइनली अब इनके ऊपर से सारा खतरा टल चुका था। इसके बाद Charlie किंग को उनकी jade blade दे देता है। बाहर आने पे देखते हैं कि गांव वाले उनके काम से बहुत ज़्यादा खुश हैं। उनकी इस कामयाबी पे अगले दिन किंग यहाँ पे एक बहुत बड़ा जश्न भी रखते हैं और उन्हें उनकी बहादुरी के इनाम भी देते हैं। Charlie भी अब पूरी तरह से बदल चुका था। वो इस टाइम को अपना मान चुका था। वो यहाँ पे रहने वाले लोगों को अपनी फैमिली मानने लगा था। उसने यही रहने का फैसला किया था और यहाँ इन सब को एक साथ दिखाते हुए ये मूवी यही ख़त्म हो जाती है।